हमेशा अगर फैमिली ने सपोर्ट नहीं किया होता तो शायद मैं आज ऑफिसर नहीं होता, pcs ऑफिसर। एक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए कि आपको एक काम करना है तो वो करना है, ये नहीं कि एक दिन पढ़ा फिर तीन दिन नहीं पढ़ा, तो वो एक कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है।
Hello everyone, welcome to BYJU'S Exam Prep. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आप सभी का BYJU'S Exam Prep के स्पॉटलाइट सेशन पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, आज मेरे साथ स्पॉटलाइट सेशन में अवेलेबल हैं dhiraj kr patel, जिन्होंने साथियों UPPCS 2021 में Nayab Tehsildar के पद को हासिल किया है। तो आइए जानते हैं इनसे इनके बारे में, किस तरीके से इन्होंने साथियों अपनी तैयारी को और अपनी एग्जाम प्रिपरेशन की यात्रा को पूरा किया है। चर्चा करेंगे हम Nayab Tehsildar हमारे dhiraj kr patel जी से। हेलो धीरज, कैसे हैं आप?
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुझे यहाँ इनवाइट करने के लिए। एंड uh, मैं बहुत बढ़िया हूँ, thank you very much.
तो कैसा महसूस कर रहे हैं आप, अब Nayab Tehsildar के पद आपको मिला है, एक बहुत बड़ी सफलता आपने अर्जित की, कैसा महसूस हो रहा है आपको?
बहुत अच्छा फील होता है, और ख़ासकर जब आप लंबी मेहनत करें जिसमें आप लगातार फेल हो रहे हैं, फिर फेल हो रहे हैं, फिर आपको जब सफलता मिलती है तो ऐसा लगता है कि बस जो चा-, चाहिए था वो मिल गया। तो बहुत अच्छा फील होता है।
राइट,
एक सेटिस्फैक्शन भी है कि लाइफ में कुछ एक ऑफिसर के रूप में काम करने को मिलेगा, जनता के समक्ष उनकी कुछ समस्याओं का हल कर पाएंगे हम।
जी जी। तो आपका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, आपकी एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या रही है, आपने क्या किया है अपने एजुकेशन में बेसिकली?
बेसिकली मेरा स्कूलिंग एक रूरल बैकग्राउंड से रहा है, मैं, रावर्ट्सगंज सोनभद्र, वहाँ से मैंने स्कूलिंग किया।
Okay okay okay
उसके बाद अ, मैंने ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से किया, बैचलर ऑफ आर्ट्स।
okay,
उसके बाद मैंने मास्टर्स जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से किया है, JNU Delhi.
very good, very good,
उसमें मैंने आईआर इंटरनेशनल रिलेशंस में masters किया।
okay
और उसके बाद अ, मेरा पीएचडी में भी एडमिशन हुआ वहाँ पे, तो मैं पीएचडी भी कर रहा हूँ अभी कंटिन्यू, और उसके साथ मैंने फिर pcs 21 क्रैक किया है।
okay, very good, बहुत बढ़िया। तो आईआर अगर आपका सब्जेक्ट रहा तो मेरे ख्याल से ऑप्शनल भी आपका कुछ रिलेटेड पीएसआईआर होना चाहिए।
हाँ राइट, एग्जैक्टली।
Okay
मेरा पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल रहा है, इसमें आईआर का पूरा सेकेंड पेपर help हो जाता है।
okay, very good, very good. तो आपको क्या चीज़ मोटिवेट करती है सबसे ज़्यादा, जो आपने तैयारी करी, तैयारी करने की ठानी, किस चीज़ ने आपको सिविल सर्विस की तरफ प्रेरित करने की बात करते हैं?
अ, दो तीन फैक्टर्स हैं सर। एक तो पहला फैक्टर कि अ, मेरे यहाँ एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से थे सुहास एलवाई सर, अभी वो गौतम बुद्ध नगर में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं।
ओके ओके, या या जो मेडलिस्ट भी हैं, सिल्वर मेडलिस्ट, राइट ना?
या राइट, अभी वो सिल्वर, हाँ सिल्वर लेके आए थे कॉमनवेल्थ गेम्स में।
राइट,
तो उन्होंने मुझे इंस्पायर किया, उनकी जर्नी मुझे इंस्पायर की कि आपको एक पब्लिक प्लेस पे जाके लोगों के लिए काम करना चाहिए। सेकंड ये है कि सर एक सेल्फ सेटिस्फैक्शन भी है, आप पर्सनली बहुत खुश होते हो कि आपकी लाइफ एक वर्क लाइफ बैलेंस बनी रहेगी। और थर्ड सर कि आप चाहते हैं हमेशा कि दूसरों का हेल्प कर सकें, खासकर जो उनके प्रॉब्लम्स है पावर्टी से लेके उनके जो अनएम्प्लॉयमेंट सेक्टर्स हैं, जो लैंड इश्यूज हैं लोगों के, रेगुलर लाइफ के जो प्रॉब्लम्स हैं वो आप हल कर सकते हैं इस ऑफिसर के थ्रू, इस पोस्ट के थ्रू।
हम्म। राइट।
तो मैंने इसलिए इस फील्ड को चुना, उसने मुझे काफ़ी इंस्पायर किया।
तो आपकी तैयारी में आप अपने माँ बाप के योगदान को कैसे सराहनीय रखते हैं?
मैं कहूँगा कि मेरे एग्जिस्टेंस का फाउंडेशन वहीं से है।
जी।
और हमेशा अगर फैमिली ने सपोर्ट नहीं किया होता तो शायद मैं आज ऑफिसर नहीं होता, pcs ऑफिसर। तो आ, मेरे पेरेंट्स में मेरे पापा और मम्मी दोनों ने हमेशा इंस्पायर किया कि कितने भी फेलियर्स हों, कुछ भी हो, चैलेंजेस हों, आप उसमें लगे रहो और आपको सफलता मिलेगी।
ओके।
मैंने उनकी भी जर्नी को देखा है कि उन्होंने लाइफ में उन्होंने धीरे धीरे बहुत प्रोग्रेस किया और उन्होंने प्रोग्रेस इसलिए किया कि वो लगातार मेहनत करते रहे। तो हार्ड वर्क मैंने उनसे सीखी है। तो हार्ड वर्क मुझे लगता है कि वो एक चीज़ है जो मुझे जिसने मुझे यहाँ तक पहुँचाया।
देखिए, बहुत अच्छी बात यहाँ पर कही है कि हार्डवर्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, और लगातार लगे रहना, और लक्ष्य जब आप प्राप्त करने जा रहे हैं तो उतार चढ़ाव जीवन में आएंगे, आप उतार चढ़ाव से ना घबराएं, एक लगातार प्रयास करने की कोशिश करें। तो आपकी तैयारी कैसी रही प्री के लेवल पर आपने या मेंस एग्जामिनेशंस को किस तरीके से आपने कैटर किया, किस तरीके से आपने तैयारी करी, आपकी क्या रहा अप्रोच आपकी?
आ, सर मैंने तैयारी हमेशा से सेल्फ प्रिपरेशन ही किया है।
ओके।
मैंने पर्टिकुलर कोई कोचिंग नहीं की, मैंने टोटल सेल्फ स्टडी ही किया।
ओके।
और इसके लिए मैंने स्टार्टिंग में बहुत प्रॉब्लम भी हुआ कि आपको अपने से सब कुछ सीखना है कि कैसे आपको प्रीलिम्स देना है, कैसे मेंस देना है, इंटरव्यू देना है, आपको कोई सिखाने वाला नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
तो जो भी आप यूट्यूब से और जो टॉपर्स के इंटरव्यूज हैं वहाँ से आप सीखते हैं। बाद में मुझे जेएनयू का प्लेटफॉर्म भी काफ़ी हेल्प किया, क्योंकि वहाँ से हर साल कुछ लोग ऑफिसर्स बनते हैं, चाहे वो pcs का हो चाहे आईएएस का हो, तो वहाँ से मुझे हेल्प मिला।
हम्म।
तो मैंने फिर एक देखा कि ठीक है, प्रीलिम्स में लोगों के फेल होने का बहुत बड़ा कारण है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज नहीं करना, कि आप जो पढ़ रहे हैं वो पूछा नहीं जा रहा है।
राइट। बहुत बढ़िया।
तो फिर मैंने उसको फोकस किया कि हम वहीं पढ़ें जो पूछे गए एग्जाम में।
एग्जैक्टली।
एक एक पैटर्न है, आप सब कुछ नहीं पढ़ सकते, आप एक लिमिटेड चीज़ें पढ़ सकते हैं। तो आप किन लिमिटेड चीज़ों को आप पढ़ें, तो वो मैंने सेलेक्ट किया प्रीवियस ईयर्स के थ्रू।
राइट। हम्म।
कुछ टॉपर्स के इंटरव्यू से हेल्प मिला और कुछ मेरे फ्रेंड्स से भी हेल्प मिला जो भी ऑफिसर्स बन गए हैं, तो उसके थ्रू मैंने हेल्प पूरी प्रिपरेशन की है।
ओके। साथियों देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है, आप समझ रहे होंगे किस तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको एग्जाम पैटर्न हेल्प करने में बहुत सहायता प्रदान करते हैं। तो आपने बुक कौन सी प्रेफर करी, कौन कौन सी बुक्स आपने पढ़ी प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, इसके बारे में थोड़ा हमारे व्यूअर्स को बताएं आप।
प्रीलिम्स के लिए कुछ बेसिक बुक्स हैं जो सबको पढ़ना चाहिए, जो भी या वो या तो वो आईएएस की तैयारी करे या pcs की तैयारी करे, क्योंकि पैटर्न सर अब कॉमन है।
हम्म।
यूपी pcs या आईएएस यूपीएससी का पैटर्न बिल्कुल कॉमन है। तो मैंने उसमें एक लक्ष्मीकांत की किताब आती है पॉलिटिकल साइंस के लिए, मैंने वही रेफ़र किया।
इंडियन पॉलिटी, राइट।
एक स्पेक्ट्रम की किताब आती है मॉडर्न हिस्ट्री के लिए, मैंने वो रेफ़र किया। बाकी art and culture ancient history के लिए मैंने N C R Ts follow की हैं, Eleventh N C R Ts and seventh and twelfth के एन सी आर टीज़ हैं, वो आप फॉलो करिए।
Okay. Hmm.
उसके अलावा इकोनॉमिक्स के लिए मैंने एक पर्टिकुलर कोचिंग है मृणाल, तो मैंने उसके वीडियो लेक्चर्स लिए थे, that help me.
Okay. Very good.
और उसके अलावा फिर मेंस के लिए मैंने जो भी मार्केट मटेरियल्स हैं, जो रेगुलर मार्केट मटेरियल्स हैं, किसी भी एग्जाम के लिए आपको मार्केट में मिल जाएंगे, मैंने उसके शॉर्ट नोट्स बनाए थे कि जिसने मैं मुझे वो प्लेटफॉर्म दे दिया जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए वो मार्केट मटेरियल्स से आए थे, वो हर साल ही आते हैं, तो उसने मुझे हेल्प किया।
ओके. Hmm. Okay. तो आप जैसे आपने बोला तो नोट्स मेकिंग का आप क्या इंपॉर्टेंस समझते हैं? जैसे आप अभी नोट्स मेकिंग को चर्चा कर रहे हैं, नोट्स मेकिंग क्या इंपॉर्टेंस है एक स्टूडेंट्स की तैयारी में?
मैं कहूँगा कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट है मेरे लिए तो नोट्स मेकिंग, मतलब आ, क्योंकि आपको बहुत बल्कि बुक्स पढ़नी होती हैं, फाइव सिक्स हंड्रेड पेजेस, उसको रिवाइज करना आसान नहीं होता जब आपके पास वन वीक टू वीक बचे होते हैं एग्जाम के, और ऐसे ही आपके पास पाँच छः बुक्स होंगी।
हम्म। राइट। हम्म।
सो उसका अगर आपने कुछ शॉर्ट नोट्स बना लिया तो आप उसको दो बार पढ़ सकते हैं, तीन बार पढ़ सकते हैं और चीज़ें आपको याद रहेंगी।
हम्म।
तो जो इम्पोर्टेंस है कि चीज़ें याद रहनी चाहिए, वो चाहे आप आईआईटी दीजिए, आईआईएम दीजिए या फिर आईएएस दीजिए, चाहे pcs दीजिए, हर जगह वो कुछ मेमोरीज में आपकी चीज़ें फीड होनी चाहिए।
हम्म। राइट।
तो वो नोट्स का रोल यही होता है कि आपको बार बार वो याद करवा देंगी चीज़ें, एक बेसिक कॉन्सेप्ट के बाद आपको याद करना पड़ता है।
हम्म।
तो नोट्स का सबसे बड़ा रोल यही है। आप प्रीलिम्स दीजिए या मेंस दीजिए, आपको नोट्स बनाना पड़ेगा।
हम्म।
और वो मैं मानता हूँ कि हाँ, जो चीज़ें जिसका ऑलरेडी आपके पास छोटी किताबें हैं उसका आप ना बनाएं, लेकिन जो बल्कि बुक्स हैं या बल्कि मटेरियल्स हैं और जिसका लगता है कि आपको रिवीजन के लिए आवश्यकता पड़ेगी, उसके नोट्स ज़रूर बनाने चाहिए।
हम्म। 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 जी। तो आपने अपना आपका ऑप्शनल जो रहा पीएसआईआर रहा, तो मैं थोड़ा सा ऑप्शनल के बारे पे जानना चाहता हूँ कि किस तरीके का ऑप्शनल है पीएसआईआर और वो किस तरीके से आपकी ओवरऑल तैयारी में, प्रीलिम्स में, मेंस में आपको हेल्प करेगा। और एक और यहाँ पर मैं प्रश्न ऐड ऑन करूँगा कि जो स्टूडेंट्स बेसिकली साइंस बैकग्राउंड से हैं या अदर बैकग्राउंड से हैं, कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, तो वो अगर लेना चाह रहे हैं मान लीजिए पीएसआईआर, तो उनके लिए क्या किस तरीके की अप्रोच वहाँ पर रहने वाली है?
पी एस I के लिए मैं बोलूँगा कि एक ऐसा ऑप्शनल जो कि आपके पूरे सिलेबस को कहीं ना कहीं से टच करता है।
जी।
जैसे अगर हम देखें तो मेंस में जो पूरा का पूरा जी एस टू पेपर वो ऑप्शनल से कवर हो जाता है हम लोगों के पी एस I R से।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा जो जी एस फोर एथिक्स का पेपर है, जितने भी थिंकर्स स्कॉलर्स हैं वो पी एस I R से कवर होते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
और हर साल ऐसे में एक ऐसे तो ऐसा आता ही है कि जो आप पी एस I R से लिख सकें, pcs में खासकर वो आता ही आता है।
हम्म। राइट।
तो वो हर जगह आपको एक इनकम पासिंग एक्सपीरियंस दे रहा है कि आपने एक ऑप्शनल कवर किया है जो आपको जीएस में, एथिक्स पेपर में, ऐसे में हेल्प कर रहा है।
राइट।
तो पी एस I R एक मतलब ऑप्शनल है जो बहुत हेल्प करता है।
बट सेकंड मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि सबको पी एस एल लेना चाहिए।
हम्म।
उसका रीज़न ये है सर कि इंटरेस्ट होना चाहिए।
हम्म।
ऑप्शनल काफ़ी बल्कि होते हैं, उसको सिलेबस कवर करने में तीन चार महीने लग जाते हैं, तो आप उसको तभी पढ़ पाएंगे जब आपको उसमें इंटरेस्ट, रुचि रहेगी।
हम्म। राइट।
तो ऑप्शनल आप वहीं लें जिसमें आपकी रुचि हो।
हम्म।
अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं या ह्यूमैनिटीज़ हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म।
अगर आपको फिजिक्स पसंद है फिजिक्स पढ़िए, मैथ पसंद हो मैथ पढ़िए, फिलोसफी पसंद है फिलोसफी पढ़िए, लेकिन आप वहीं पढ़िए जिसमें आपको मज़ा आ रहा है, तभी आप सिलेबस कवर कर पाएंगे, तभी आप उसको इतना पढ़ पाएंगे।
हम्म। बिल्कुल सही बात है। राइट।
इतनी बार पढ़ना पड़ेगा कि जब तक आपने आपका इंटरेस्ट नहीं रहेगा आप उसको पढ़ नहीं पाएंगे।
राइट। तो आपका जो पीएसआईआर का सब्जेक्ट है, क्योंकि बहुत ही डायनेमिक अच्छा सब्जेक्ट माना जाता है ऑप्शनल में, तो इसके लिए आपने कौन सी बुक रेफरेंस रखी, उनका बेसिक्स कैसे आपने स्ट्रॉन्ग किया, क्या आपने अप्रोच रखी पीएसआईआर के लिए अपनी?
पी एस I R optional है और लेकिन बेसिक्स एन सी आर टी से मिलते हैं उसके।
Okay.
Nine tenth eleven twelfth की जो एन सी आर टीज़ हैं पॉलिटिकल साइंस की, वो काफ़ी हेल्प करते हैं।
ओके।
उसके अलावा जो उसमें थ्योरी पार्ट है उसके लिए ओ पी गाबा की किताब आती है।
हम्म। ओके।
और मार्केट में जो मटेरियल्स हैं हर जगह मिल जाएंगे आपको। कुछ फेमस कोचिंग इंस्टीट्यूट के किसी भी कोचिंग का आप उठा लीजिए मटेरियल, बायजू का ले लीजिए, कोई दूसरी कोचिंग उसका भी ले लीजिए।
हम्म। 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 हम्म।
तो पी एस एल का जो मटेरियल है उसको आप पूरा पढ़िए, लेकिन again sir you will have to have notes.
हम्म। या
आपको नोट्स बनाने ही पड़ेंगे दोबारा, क्योंकि वो फिर ऑप्शनल भी काफ़ी बल्कि हो जाता है।
राइट।
आपको उसको दोबारा रिवीजन कैसे करेंगे, आंसर राइटिंग कैसे करेंगे, इसके लिए ज़रूरी ये है कि आप उसका नोट्स बनाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस नोट्स के भी शॉर्टेस्ट नोट्स बनते हैं एग्जाम टाइम में, तो आप वो भी बनाएं।
हम्म। राइट।
तो ये एक प्रोसेस है जिसके थ्रू जाने पे पता चलता है।
हम्म।
तो मटेरियल्स मैं कहूँगा कि उसमें बहुत ज़्यादा अगर कोई तैयारी कर रहा है तो सबको आइडिया हो जाता है कि क्या पढ़ना है, वो आपको हर जगह मिल जाएगा, लेकिन कैसे पढ़ना है ये आपको ढूंढना पड़ेगा।
हम्म। राइट। तो हाँ, ये देखा जाता है अक्सर कि बहुत सारे प्रतिभागी ऐसे होते हैं कि उनके जीवन में कई बार उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं, कई बार फेलियर्स आते हैं लाइफ में, कई बार फाइनेंशियल क्राइसिस आती हैं, कई बार बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ जाती हैं, बहुत तैयारी होती है बच्चों की, स्टूडेंट्स की, लेकिन वो फाइनली सक्सीड नहीं कर पाते। तो उसके लिए आपका क्या कहना है, आपने कैसे किया, आपके जीवन में भी उतार चढ़ाव आए होंगे, तो उसको आपने कैसे डील किया?
Failures are a part of life, they are equal to success.
right.
तो कभी आ, इस एग्ज़ाम का रेशियो 0.1% है सक्सेस का, 99.9% स्टूडेंट्स फेल हो रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल सही बात है।
तो हमें उनके बारे में ज़रूर बात करना चाहिए जो फेल हो रहे हैं।
हम्म।
इनफैक्ट फेलियर के बाद ही तो सक्सेस मिलता है।
बिल्कुल सही बात है।
सबसे बड़ी खूबसूरती फेलियर की ये है कि आप 100 बार फेल हो, फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपको एक ही बार पास होना है।
हम्म। या बिल्कुल सही बात है।
तो तो मैंने आ, करीब 25 टू 30 एग्जाम्स दिए होंगे जिसमें मैं फेल हुआ हूँ।
अच्छा।
या अगर ग्रेजुएशन के बाद मैं काउंट करूँ तो एटलीस्ट 25 एग्जाम्स होंगे जिसमें मैं फेल हुआ हूँ। उसके बाद भी आपको बीच में छोटा छोटा सक्सेस मिलता रहता है। जैसे मैंने मास्टर्स क्रैक किया जे एन यू में, जैसे कि मैंने सी ए पी एफ में इंटरव्यूज़ दिए हैं यू पी एस सी के, जैसे कि मैंने कुछ सीक्रेट इंटरव्यूज़ दिए हैं सीक्रेट सर्विसेज के, तो तो वहाँ से लेके फिर यूपीएससी में आई pcs में मेंस भी देना।
हम्म। हम्म। राइट। या। हम्म।
तो ये होता है कि फेलियर्स आपको मिलते रहेंगे, बट अगर आप हार्ड वर्किंग हो तो बीच में छोटे छोटे सक्सेस मिलने चाहिए, उसको आप इंजॉय करोगे।
हम्म। हम्म। राइट।
और अगर आप फेल हो भी जा रहे हैं तो बस एक एग्जाम में फेल हो रहे हैं, not in the life.
hmm.
राइट।
ये हमेशा याद करना चाहिए कि बस ये एक एग्ज़ाम प्रक्रिया है।
हम्म।
बहुत लोग इस एग्ज़ाम के थ्रू इससे बाहर निकलने के बाद बहुत अच्छा लाइफ में किए हैं, वो जर्नलिस्ट सेक्शन हो या फिर एक्टिंग सेक्शन हो, फोटोग्राफिंग सेक्शन हो, आप किसी भी सेक्टर में जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, बिजनेसमैन हैं आप, कुछ भी हैं, एक एग्ज़ाम प्रिपरेशन में अगर आप फेल हो गए, जर्नी वहाँ पे ख़त्म नहीं होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप एग्ज़ाम में फेल हुए हैं, second phase of life start करिए आप।
Right.
That will be the message from my side.
बिल्कुल सही बात है। तो आपका जो ओवरऑल जर्नी रही है, तैयारी की आपकी यात्रा रही है, तो <clears throat> आप कैसा फील करते हैं उस यात्रा को? किस तरीके से आपको वो यात्रा याद रहने वाली है लाइफ टाइम?
मुझे लगता है कि मेरी जो जर्नी रही है उसमें कंसिस्टेंटली सक्सेस और फेलियर्स आए हैं।
हम्म।
तो एक तो सर मेरी जर्नी मैं कहूँगा कि एक सीढ़ियाँ मैंने चढ़ी हैं कि मैंने ग्राउंड फ्लोर से स्टार्ट करके मैं टॉप फ्लोर पे पहुँचा हूँ।
हम्म।
तो लाइक मैंने स्कूलिंग मैंने बताया कि मैंने एक अपने रूरल सेक्टर से ही किया है। उसके बाद फिर आ, मैं आगे गया तो फिर मैंने ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद से किया, फिर इंडिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी जेएनयू से मैंने मास्टर्स किया।
हम्म।
तो धीरे धीरे मैंने मेरी जर्नी जो रही है वो काफ़ी हार्ड वर्किंग, लर्निंग और फिर उसके बाद एक मोटिवेशनल भी है कि मैं सीखता रहा और कुछ लोगों के लिए भी मैं कर सकूँ, ये भी मैं चाहता हूँ। तो तो सर मैंने जर्नी में यही रहा कि मैंने नीचे से टॉप तक की जर्नी देखी है।
हम्म।
तो ऐसा नहीं कि रातों रात सक्सेस आया है, इसके पीछे बहुत लंबा हार्ड वर्क, डिटर्मिनेशन रहा है और बहुत सारे फेलियर्स एंड अपसेट्स भी रहे हैं।
राइट। हम्म। राइट। तो माँ बाप का योगदान क्या मानते हैं आप इन सब चीज़ों में? आप कई बार पेरेंट्स के योगदान को हमें किस तरीके से समझना चाहिए यहाँ पर?
पेरेंट्स का बहुत बड़ा योगदान है। जब भी मुझे फेलियर्स मिलते हैं अभी भी तो समझ में नहीं आता कि मैं कहाँ बात करूँ, किससे बात करूँ।
हम्म।
तो उस टाइम मैं अपने पेरेंट्स को कॉल करता हूँ और वो कहते हैं कि मैं खड़ा हूँ पीछे, डोंट वरी। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कि आप कुछ भी कर रहे हो, अगर आपको फैमिली से सपोर्ट है, पेरेंट्स का सपोर्ट है, तो आपको फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको कोई क्या बोल रहा है। आजकल तो बहुत ज़्यादा हो गया है कि सोसाइटी में लोग आपको ताने ज़्यादा मारते हैं, तो इसलिए अगर आप फेलियर हो रहे हो और हर जगह डिप्रेशन हो जाता है अगर फैमिली से भी सपोर्ट ना मिले, तो मैं कहूँगा कि सबसे फाउंडेशनल सपोर्ट होता है पेरेंट्स का।
हम्म, बिल्कुल सही बात। हम्म। राइट। राइट, बिल्कुल राइट,
फाउंडेशनल, आप जो बिल्डिंग बना रहे हो उसका जो नींव है वो पेरेंट्स डाल रहे हैं, तो सबसे बड़ा रोल वहाँ का है।
बिल्कुल सही बात,
और अगर आप उन्हें उन्होंने आपको सपोर्ट किया तो आप लाइफ में बहुत आगे जा सकते हो। यहाँ बनने के बाद भी मुझे अभी अभी और आगे जाना है, बट अगर पेरेंट्स का सपोर्ट नहीं मिला, मैं इमोशनली स्टेबल नहीं रहूँगा, आप भी नहीं रहोगे।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
तो ये बहुत ज़रूरी है कि पेरेंट्स का सपोर्ट मिलता रहे।
राइट। अच्छा, इसमें मैं आपसे लास्ट टाइम कुछ बात कहना चाहता हूँ कि हाँ, स्टूडेंट्स को ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो करनी चाहिए और ऐसी कौन सी तैयारी के दौरान चीज़ें हैं जो नहीं करनी चाहिए। मतलब एक कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स दुविधा में रहता है कि क्या करें क्या ना करें, तो कुछ अपने मोटिवेशनल फैक्टर्स के साथ आप हमारे एस्पिरेंट्स को ये बताएं कि उन्हें क्या करना है क्या नहीं करना है, जो उनकी तैयारी में चार चांद लगाने की बात करते
अ, ये जो मेरी भी फोर फाइव ईयर की जर्नी रही है उसमें सबसे इम्पोर्टेंट मैं ये मानता हूँ कि अ, एक कंसिस्टेंसी होनी चाहिए कि आपको एक काम करना है तो वो करना है, ये नहीं कि एक दिन पढ़ा फिर तीन दिन नहीं पढ़ा। तो वो एक कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है जो हर स्टूडेंट को होनी चाहिए। वो बहुत लिमिटेड है। कंसिस्टेंसी आप देखोगे तो हार्डली वन परसेंट स्टूडेंट्स के पास है, इसीलिए सक्सेस रेशियो भी काफ़ी कम है। तो ये कंसिस्टेंसी हमेशा मेंटेन करनी चाहिए। वो कैसे मेंटेन होगी? उसको मेंटेन करने के लिए आपको एक सिलेबस ओरिएंटेड एक इंस्पिरेशनल तैयारी करनी पड़ेगी। यानी कि आपके सामने एक गोल है और वो आपको ढूंढना पड़ेगा कि मैंने ये गोल क्यों चुना है। अगर मुझे सिविल सर्विसेज में जाना है और लोगों की हेल्प करनी है तो आपके लिए मोटिवेशन है कि आपको ये बनना ही है, तो उसके लिए आपको एक कंसिस्टेंटली हार्डवर्क करना है डिस्पाइट फेलियर्स। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। सेकंड, क्या और करना चाहिए, जो आपकी हॉबीज़ है वो ज़रूर करनी चाहिए। हॉबीज़ से इतना बड़ा हेल्प मिलता है कि आप अपने माइंड का प्रेशर रिलीज़ करते हो। और थर्ड, आपको क्या नहीं करना चाहिए, उसमें बहुत चीज़ें हैं बीच, जो भी चीज़ें आपको अपने रास्ते से हटा रही हैं, थोड़ा उनसे दूर हटने की ज़रूरत है।
ओके, थैंक यू आपका यहाँ पर धीरज आप आए और हमारे प्रतिभागियों का आपने मार्गदर्शन किया, और मैं आपको भविष्य में उत्तर प्रदेश शासन के साथ आप काम करने जा रहे हैं तो बहुत बहुत बधाई देता हूँ, आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ। थैंक यू सो मच कि आप हमारे प्लेटफॉर्म के माध्यम से हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको आपने एक नया मार्गदर्शन देने की कोशिश की। धन्यवाद।
Thank you very much. आप लोगों का भी मैं सादर अभिनंदन करता हूँ कि आपने मुझे प्लेटफॉर्म दिया जिसके थ्रू मैं अपनी बातें लोगों तक पहुँचा पाया। ये बहुत ज़रूरी था कि मैं ये बता सकूँ कि किस जर्नी और किस प्रोसेस के थ्रू लोग यहाँ तक पहुँचते हैं और उसमें क्या करना आवश्यक है और क्या नहीं।
Thank you so much, thank you.
Thank you very much. Thank you.